ओम शांति। आज 25 अगस्त 2022 है और आज प्यारे बाबा के साकार रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को स्पष्ट करेंगी आदरणीय आशा दीदी। ओम शांति दीदी।
ओम शांति।
बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, तुम संगम युगी ब्राह्मणों का धर्म और कर्म है ज्ञान अमृत पीना और पिलाना।
ये बाबा बताते हैं ब्राह्मण माना ही, क्योंकि ब्राह्मण विद्या से जुड़े हुए हैं, चाहे लौकिक ब्राह्मण है वो भी विद्या से जुड़े हैं। ब्राह्मणों का कर्म धर्म ज्ञान सुनना और सुनाना है, कथा सुनना और सुनाना होता है। तो बाबा ने हमको कहा है कि आपका ये कार्य है कि ज्ञान अमृत पियो और पिलाओ।
तुम नरकवासी को स्वर्गवासी बनाने की सेवा करते हो। प्रश्न है, तुम ब्राह्मणों को कर्मों की किस गुह्य गति का ज्ञान मिला है? अगर बाप का बनने के बाद कभी भी अपनी कर्मेंद्रियों से कोई पाप कर्म किया तो एक पाप का सौ गुणा दंड पड़ जाएगा। ये ज्ञान तुम ब्राह्मणों का है, इसलिए तुम कोई भी पाप कर्म नहीं कर सकते हो। अभी तुम ब्राह्मणों का लक्ष्य है सर्वगुण संपन्न बनना, इसलिए तुम अपने अवगुणों को निकालने का ही पुरुषार्थ करो।
क्योंकि पढ़ाई का लक्ष्य होता है ना, तो ब्राह्मण कोई देवी देवता बनना है, कहा जाता है ब्राह्मण देवी देवताएं नमः। तो बाबा कहते हैं कि तुम बच्चे अपने लक्ष्य को ध्यान पर रखो कि तुमको ये बनना है।
गीत है भोलेनाथ से निराला। बेहद के बाप का नाम है भोलानाथ। जरूर मनुष्य से देवता बनाने वाला भी वही है। मनुष्य तो सब हैं आसुरी संप्रदाय, वो मनुष्य को देवता बना न सके। उनके लिए ही गाया हुआ है, मनुष्य से देवता किए देवता रहते हैं अमरलोक में। फिर बाबा ने कहा कि इतने सभी बच्चे कहते हैं कि हम ब्रह्मा कुमार कुमारी हैं, ब्रह्मा की संतान है, प्रजापिता है तो उनको ज़रूर धर्म के बच्चे होंगे। मुख वंशावली है तो भी ज़रूर मात पिता चाहिए ना। मम्मा की भी मुख वंशावली कहेंगे, बाबा की भी मुख वंशावली, तो दादे की भी मुख वंशावली ठहरी। फिर बाबा ने हम बच्चों को कहा कि ज्ञान अमृत से मनुष्य से देवता बनते हैं, हम ईश्वर की औलाद बनते हैं तो फिर मदद भी मिलती है।
सगे और लगे भी है ना, लगे बच्चों को इतनी मदद नहीं मिलती जितनी सगे बच्चों को मिलती है।
ये बच्चे क्योंकि दिल के सच्चे होते हैं, साफ होते हैं, <clears throat> नज़दीक के होते हैं, अपना सारा ब्यौरा बाबा को देते हैं, तो बाबा का भी उनसे प्यार होता है, तो नेचुरली बाबा ज़्यादा मदद वो लोग महसूस करते हैं। और जो लगे होते हैं वो ऊपर ऊपर से बाबा बाबा करते हैं, तो मदद उतनी ही प्राप्त करते हैं।
यानी बाबा से गहरा संबंध नहीं जोड़ते। तो बाबा ने हम बच्चों को कहा कि अब तुम वर्णों को जानते हो, भल विराट स्वरूप बनाते हो, परंतु उन्हों की हिस्ट्री ज्योग्राफी कोई बता न सके कि इनसे क्या होता है। अभी बाप समझाते हैं कि ये चक्र फिरता है, इतने जन्म देवता धर्म में, इतने जन्म क्षत्रिय वर्ण में। यहाँ कोई गपोड़े की बात नहीं है, चौरासी जन्म सिद्ध कर बतलाते हैं। फिर बाबा ने जैसे हमें बताया था पहले कि ऐसे नहीं कि एक की एक ही बार सज़ा भोगने से खाता चुकतू हो जाता है, नहीं। पाप आत्मा कैसे बने? प्रतिदिन कर्मों का बोझा चढ़ते चढ़ते बिल्कुल ही तमो प्रधान बन पड़ते हैं। कोई फिर कहते हैं कि सन्यासी जब सन्यास करते हैं तो वो क्यों तमो प्रधान होने चाहिए? परंतु बाप कहते हैं उनका है रजो प्रधान सन्यास, अभी तुमको मिलती है श्रीमत, वो तो हो गई मनुष्यों की मत।
बाबा ने हम बच्चों को बताया कि परिवर्तन का आधार है श्रीमत, और श्रीमत क्योंकि तुम बच्चों को मिलती है तो तुम परिवर्तन करने के निमित्त बन जाते हो। वहाँ पर वो श्रीमत नहीं है, वहाँ मनुष्य मत है। मनुष्य मत तो 2500 साल से मिलती है, 2500 साल से मिलती है तो दशा क्या हुई हमारी? तो अब श्रीमत से हमारी चढ़ती कला होती है।
बाबा ने कहा कि अपना धंधा धोरी भी करते हो और साथ-साथ मूल वतन, सूक्ष्म वतन, शिव बाबा की बायोग्राफी, ब्रह्मा विष्णु शंकर को भी जानते हो। फिर संगम युग के जगत अम्बा जगत पिता को भी जान लिया है। जगत अम्बा सरस्वती गाई जाती है, उनके चित्र अनेक हैं। वास्तव में मुख्य एक है जगत अम्बा सरस्वती।
ये ब्रह्मा व्यक्त है जो अव्यक्त बनता है। अव्यक्त के बाद वो ब्रह्मा फिर साकार महाराजा श्री नारायण बनते हैं, फिर चौरासी जन्म शुरू होते हैं।
ये बाबा ने पूरा साइकिल समझा दिया कि एक साधारण मनुष्य वो बना रथ शिव बाबा का, और उस रथ को ये लक्ष्य दिया गया कि आपको संपूर्ण बनना है, आपका ये स्वरूप नहीं है, आपका परफेक्ट स्वरूप है। तो संपूर्ण बनने के पश्चात क्या होगा, उनको देवी देवता विष्णु, और उसके पश्चात फिर वो चौरासी जन्मों में आते हैं, उसके बाद फिर आगे चलते
फिर बाबा ने कहा, अभी तुम बच्चों में कोई भी अवगुण नहीं होना चाहिए। सबसे पहला अवगुण है देह अभिमान का। देही अभिमानी बनने में बहुत मेहनत है। देह अभिमान के कारण ही और सब विकार आते हैं। अहंकार है पहला नंबर शत्रु। बाप डायरेक्ट कहते हैं कि लाडले बच्चे, देह का अहंकार छोड़ो। मुझे तो देह है नहीं, मैं इन ऑर्गन्स द्वारा आकर बतलाता हूँ। तुम इन ऑर्गन से सुनते हो और समझते हो। अब बेहद का बाप मत देते हैं कि मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश हो जाएं।
हैं। ये बाबा ने बताया है फॉर्मूला कि याद से विकर्म विनाश होंगे।
कोई भी ऐसा पाप कर्म नहीं करो जो बदनामी हो और पद भ्रष्ट हो जाए। बाप कहते हैं, बच्चे तुम्हें कोई भी राजयोग सिखलाए स्वर्ग का मालिक बना नहीं सकते। अब बाप तुमको सच समझाते हैं। तुम सत के संग में बैठे हो, सच सुनने और सच खंड का मालिक बनने के लिए। उनका नाम ही है ट्रूथ, सच्चा ज्ञान सागर। फिर बाबा ने कहा कि बेहद पुरानी दुनिया में आकर बाप को नई सृष्टि रचनी है। बेहद के बाप ने नया मकान स्वर्ग बनाया है। नई चीज को पुराना तो होना ही है। लौकिक बाप भी नया मकान बनाते हैं तो ज़रूर पुराना होगा, ऐसे नहीं कि बाप ने पुराना किया। सतो प्रधान से तमो प्रधान हर चीज़ ज़रूर बनेगी। वैसे ही सारी सृष्टि भी नई से पुरानी होगी ज़रूर।
क्योंकि ये एक रूल है कि कोई भी चीज़ नई बनती है तो समय का उसमें रोल है। समय जैसे जैसे बीतता है तो वो पुरानी होती जाती है। तो सतो प्रधान से तमो प्रधान बनना ही है।
बच्चे कहते हैं बाबा इस चक्र से छूट नहीं सकते। बाप कहते हैं नहीं, ये सृष्टि चक्र तो अनादि है, अगर चक्र से छूट जाए फिर तो दुनिया ही खत्म हो जाए, ये चक्र तो जरूर फिरना है।
हम्म।
फिर बाबा ने हम बच्चों को कहा कि बाप सभी सेंटर्स के बच्चों को समझा रहे हैं, बच्चे रात को अपना रोज पोता मेल निकालो, तो आज हमारा रजिस्टर खराब तो नहीं हुआ, कोई भूल तो नहीं की, फिर बाप से माफ़ी लेनी चाहिए। शिव बाबा हमको माफ़ करना, आप कितने मीठे हो। भगवान कहते हैं कि मैं तुमको मास्टर भगवान भगवती बनाता हूँ स्वर्ग का, तो मेरी आज्ञा मानो ना। नंबर वन फरमान है कि देही अभिमानी बनो, विकार में मत जाना।
नहीं, बाबा कहते हैं कि अपने आप को संभालो और अपने जीवन को संभालो। जिन चीज़ों ने तुम्हें नुकसान दिया है उनसे अपने आप को परे रखो। कौन सी चीज़ें हैं? देह अभिमान और विकार, उनसे अपने आप को मुक्त करो।
बाबा ने कहा कि तुम किसको कहेंगे कि हम नर से नारायण बनने के लिए पढ़ते हैं तो सब हंसी उड़ाएंगे। यहाँ तो धारणा चाहिए, यहाँ तुमको पक्का करना है कि मैं आत्मा हूँ, आत्मा हूँ तभी सतो प्रधान बन बाप के पास जाएंगे, फिर बाप स्वर्ग में भेज देंगे। आज बाबा ने वरदान दिया, अपने भाग्य की स्मृति से सदा खुशी में डांस करने वाले खुश नसीब भव। अमृत वेले से रात तक आप ब्राह्मण बच्चों को जो श्रेष्ठ भाग्य मिला है उस भाग्य की लिस्ट सदा सामने रखो और यही गीत गाते रहो, वाह मेरा श्रेष्ठ भाग्य, जो भाग्य विधाता ही अपना हो गया। इसी नशे में सदा खुशी की डांस करते रहो। कुछ भी हो जाए, मरने तक की बात भी आ जाए, लेकिन खुशी नहीं जाए। शरीर चला जाए कोई हर्जा नहीं, लेकिन खुशी नहीं जाए।
बाबा यही चाहते किसके बच्चे हो? हाँ, बच्चे भगवान के, और रुआंसे रहे तो अच्छा नहीं है ना, खुश दिल होना चाहिए।
स्लोगन है हर्षित मुख रहना है तो साक्षीपन की सीट पर बैठ, दृष्टा बन के हर खेल को देखते चलो।
तो ये थे बाबा के आज के मधुर महावाक्यों का स्पष्टीकरण। और आज दादी जी का स्मृति दिवस भी है जिस पे हमें कई पॉइंट्स आए हैं, लेकिन हम आशा दीदी आपसे भी एक आ, कोई भी धारणा के जो आपको स्मृति में आता है आदरणीय दादी जी के जीवन और धारणा की कोई ऐसी शिक्षा, वो आज आप हमें दें।
दादी एक बहुत ही अच्छी स्टूडेंट थी। हमने दादी को देखा है, चाहे साकार बाबा के सामने, चाहे अव्यक्त रूप से, दादी नंबर वन सीट पर बैठती थी, कभी भी पीछे नहीं। और दादी का चारों सब्जेक्ट पर फुल अटेंशन होता था। जिस समय दादी मुरली सुनती थी, मुरली नोट करती थी, तो ऐसे नोट करती थी जैसे उसको कितने रतन मिल रहे हो। बाबा बोलते जाते थे, दादी नोट करती थी, खुश होती थी। हम साथ में बैठते थे दादी के, देखते थे तो दादी खुश होती थी जैसे वाह बाबा ने ये दिया, ये दिया, ये दिया। तो ये दादी अप्रिशिएट करने वाली। दूसरी तो स्टूडेंट लाइफ का महत्व। दूसरी, कभी दादी ने क्लास मिस नहीं किया। जब दादी बुजुर्ग हो गए, थोड़ा बीमार थे, तो बहनें कहती थी दादी क्लास में नहीं जाओ। दादी व्हील चेयर पर क्लास में आते थे और जो बहनें मना करती थी उनको, तुम मुझे क्लास में जाने से रोक नहीं सकती हो, ऐसे बोलती थी दादी। और चारों सब्जेक्ट पे दादी का अटेंशन था। ये एक बार मेरे साथ घटी हुई बात है। एक दिन मैं दादी के पास सवेरे सवेरे गई, रोज़ ही जाते थे, तो दादी ने, मैं सेवाओं में बहुत ज़्यादा थी, दादी ने कहा आशा, ज्ञान योग धारणा समास, सेवा है नंबर चार सब्जेक्ट, योग है नंबर वन सब्जेक्ट। तो दादी का अटेंशन योग पर बहुत था, याद पर, जिससे चारों सब्जेक्ट्स की समानता।
थैंक यू दीदी, आपने ही हमें शिक्षा और धारणा की बात बतलाई। और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप अपने प्रश्नों को मैसेज कर सकते हैं या व्हाट्सएप पर मैसेज करें double eight two six five double nine three zero nine पर, और हम आपके प्रश्नों को प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में लेने का प्रयास अवश्य करेंगे। ओम शांति।